नमाश्कार दोस्तों आप सभी का एक बार फ्रस बार बार स्वागत है करियर बेट के स्फैमली में जैसा कि एक वीडियो के मादम से बने आप सभी को सूचित किया था कि यूपिटर 2019 की परिक्षा में OMR सीट पर की गई गलती की वज़ा से जिन अभियर्थियों का रिजल्ट रुका हुआ है वो सभी दिनांक 10 फर्वारी 2020 को PNP पर कार्या उपस्तित हो करके अपना विरोध प्रदर्शन जता रहे थे उसी के संदर में आप इस्क्रिन पर आर्टिकल देख पा रहे हैं और इस आर्टिकल के अनुसार PNP के मुख्य सचिव का ये कहना है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कार्यालया पर प्रदर्शन के दौरान सचिव परिख्षान यमक अनिल भोशन चत्रुएदी ने अभियर्थियों को आस्वस्त किया कि उनकी समस्याओं पर विचार किया जाएगा उन्होंने परिख्षार्थियों से कहा कि समस्याओं के संदर में प्रत्यावेदन दे उस पर विचार करके दस दिन में समधान किया जाएगा दोस्तों इस आर्टिकल में कुछ विरोधा भास है जो मैंने आप लोग को वीडियो में बताय था और यहां पर आप देख सकते हैं दूसरी आर्टिकल बुकलेट सिरीज और द्वितिय भासा के चूक में फसा रिजल्ट और यहां पर PNP के सचु का क्या कुछ कहना है यहां पर आप देख सकते हैं देखिए वहीं परिक्षा संस्था के अपसरो का कहना है कि सभी सूचनाय दर्ज ना करने से रिजल्ट घोशित नहीं हुआ है अब संसोधित परिडाम किया जाना संभव नहीं है इसके अलावा आप यहां पर PNP कारयाले पर जो गेट है वहां पर लगी नोटिस को भी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर इस पर भी उन्होंने इस पश्ट कहा है PNP ने कि किसी भी प्रकार की गलती के वज़़से जिनका रिजल्ट रुका हुआ है वह अपना अब गलतियों को सुधार नहीं किया जाएगा दोस्तों इस वीडियो का मकसद सिर्फ भ्रामक खबरों से आप सभी को बचाना है क्योंकि सोसल मेडिया साइट्स पर और नियूज पेपर में कुछ भ्रामक खबरे आ रही हैं कि OMR सीट पर जो गलती हुआ है उन पर PNP ने आ कि वीडियो में पस इतना ही ऐसे ही महतोफून अपडेट्स के लिए बने रहें करियर बिट के चैनल के साथ धन्यवाद